हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सभी लोग बिल्कुल बेहतर होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो आइए, फिर मैंने काफ़ी समय निकाल करके कुछ आपको एक नया वीडियो दे रहा हूँ और इसमें से आप देख रहे हो कि ये logy वर्ड है जो होता है, यहाँ पर जो वर्ड्स होते हैं और उसके अंत में जो logy वर्ड आता है, तो logy से related the words ending logy, ये one word substitution दे रहा हूँ और यहाँ पर काफ़ी हैं 25-30, जिससे आपको प्रिपरेशन करने में बहुत ही आसानी रहेगी। आप बिल्कुल कंफर्टेबल फील करेंगे। जब आप एक ही वीडियो में और एक ही जगह सारे देखते हैं तो आपको कहीं और जगह या गूगल या फिर आज कहीं पर भी सर्च करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए ये बात अलग है कि आप ये सारे वर्ड्स कहीं ना कहीं पर पढ़ रखे होंगे, लेकिन जब एक जगह आपको पढ़ने को मिलता है और एक साथ मिलता है तो उसमें आपको सुविधा रहती है और जब चाहे तब वो निकाल करके देख सकते हैं, चाहे वो वीडियो हो या फिर वीडियो से बनाए गए नोट्स हो। तो इसलिए मैंने इसको बिल्कुल एक जगह कवर कर रखा है। हो सकता है कुछ अभी भी रह गए हो, लेकिन काफ़ी हद तक मैंने कवर कर दिए हैं, काफ़ी करीब 34 के आसपास है। तो देखिए लिखा है आर्कियोलॉजी। आर्कियोलॉजी जो होता है वो मानव जाति विज्ञान होता है, पूर्व ऐतिहासिक होता है। The branch of anthropology that studies prehistoric people, अर्थात एक एंथ्रोपोलॉजी की ऐसी ब्रांच होती है जिससे पूर्व ऐतिहासिक पीपल का उसमें स्टडी किया जाता है। अब ये ज़रूर आप समझेंगे कि ये एंथ्रोपोलॉजी भी मानव जाति विज्ञान ही होता है। आ, बिल्कुल होता है। यहाँ पर मैंने इसीलिए सेकंड नंबर पे इसको ले रखा है एंथ्रोपोलॉजी, और मैं दोनों में एक डिफरेंस बता देता हूँ। जो एंथ्रोपोलॉजी होता है यहाँ पर उसका क्या होता है, वो सोशल यानी उसके कल्चर आज जो ह्यूमन सोसाइटी होती है और इसके बाद जो उनके कल्चर होते हैं उनको स्टडी करता है, ठीक है, जो एंथ्रोपोलॉजी होता है। तो the social science that studies the origins and social relationship of human beings. जो ह्यूमन बींग्स होते हैं उनका जो समाज से क्या रिश्ता होता है, सामाजिक कैसे संबंध होते हैं, किस तरह से उनकी कल्चर्स रही और क्या मतलब उनका रहन सहन रहा, ये एंथ्रोपोलॉजी बताता है। आप समझ रहे हो ना। और जो आपका फर्स्ट नंबर का है आर्कियोलॉजी, ये मटेरियल रिमेंस अर्थात जो उनके अवशेष बचते हैं, उनके उनकी चीज़ें कैसी चीज़ें इस्तेमाल करते थे, और किस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल वो अपने लाइफ में करते रहे, कैसे खाना बनाने के बर्तन होते थे, क्या करते थे, किन चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, पढ़ाई लिखाई में कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करते थे, जस्ट लाइक दैट। तो यहाँ पर आर्कियोलॉजी भी मानव जाति विज्ञान है, लेकिन मानव जाति उस समय किन चीज़ों का उपयोग करता था, ये आर्कियोलॉजी है। और जो एंथ्रोपोलॉजी है वो किस तरह के उसके तौर तरीके थे, क्या लाइफस्टाइल थी, क्या कल्चर्स थी, ये एंथ्रोपोलॉजी होता है। जहाँ तक मैंने जो ये जानकारी कलेक्ट की है अपने हिसाब से मैंने उसको सही कलेक्ट किया हुआ है, जो भी इंफॉर्मेशन है। बाकी आप इसको समझ लें, अगर कहीं पर कोई डिफरेंस हो तो उसको करेक्ट भी किया जा सकता है, but I think the difference which I have given is absolutely correct. So let us go forward. Number two हो चुका है आपका, नंबर थ्री पे चलते हैं। एटियोलॉजी लिखा हुआ है। Aetiology the scientific study of the causes of diseases, मतलब बीमारियों के कारण का जब हम वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं तो उसको रोग विज्ञान कहते हैं, एटियोलॉजी कहते हैं उसको, समझ रहे ना। तो यहाँ पर ज़्यादा एक्सप्लेन करने की मुझे आवश्यकता नहीं है, एक्चुअली मैंने वो सब कुछ टाइप कर रखा है, तो इसमें आप जब चाहें तब पढ़ सकते हैं और मेरी कोई ज़रूरत नहीं है। एस्ट्रोलॉजी लिखा हुआ है, the study of stars, planets, sun and moon. वही है कि तारे, ग्रह, नक्षत्र, सूर्य, चंद्रमा, ये जो ज्योतिष शास्त्र में जिनका स्टडी किया जाता है और इन्हीं सबको मिलाकर के ही ये एस्ट्रोलॉजी मतलब बताना होता है। और जो ज्योतिषी होते हैं इन्हीं को रीड करके, इन्हीं को इनकी गति समझ करके और इनका जो स्थान होता है, चाँद चंद्रमा किस राशि पर है और सूर्य किस राशि पर है, ऐसे करके होता है जो। तो ये ग्रह और नक्षत्र की विद्या होती है, ज्योतिष विद्या जिसको कहते हैं, उसको एस्ट्रोलॉजी कहते हैं। इसके बाद आपका लिखा हुआ है यहाँ पे इकोलॉजी, समझते होंगे इकोलॉजी, स्टडी ऑफ इन्वायरमेंट, पर्यावरण के अध्ययन को इकोलॉजी कहते हैं, पर्यावरण विज्ञान। हिंदी भी दे रखी है मैंने, प्रयास मैंने पूरा किया है कि आपको कोई तकलीफ न हो। हम्म, geology, study of the earth, geo आप समझते हैं, जियो क्या डिनोट करता है, भूमि या पृथ्वी या धरा को डिनोट करता है, तो जियोलॉजी माने भूविज्ञान हो गया। इसके बाद है आपका मेटेरियोलॉजी, स्टडी ऑफ वेदर, ऋतु विज्ञान, मौसम के अध्ययन करने को मेटेरियोलॉजी कहते हैं। ध्यान देते रहिएगा, बहुत अच्छा कलेक्शन है यहाँ पर। एंटोमोलॉजी, और ये बहुत सारे आपने तैयार भी कर रखे होंगे, पढ़े भी होंगे और बहुत सारे एग्जाम में पूछे भी गए होंगे। एंटोमोलॉजी, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स को एंटोमोलॉजी कहते हैं, कीट विज्ञान कहा जाता है उसको। और ये लिखा है एस्केटोलॉजी, स्कैटोलॉजी को the part of theology concerned with death judgement, परलोक विद्या।
The part of theology, theology का मतलब दैव शास्त्र होता है, कंसर्नेट जो संबंधित होता है विद डेथ जजमेंट, अर्थात मृत्यु के फैसलों से, अर्थात कहते नहीं है कि परलोक में क्या होता है, स्वर्गलोक में क्या होता है, वहाँ के क्या नियम है, क्या फैसले हैं, तो ऐसी सारी चीज़ों को जो कुछ लोग स्टडी करते हैं स्कैटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है ethnology. Ethnology the scientific study and comparison of human races. यहाँ पर देखिए वो एक आया था आर्कियोलॉजी, एक फिर आया था एंथ्रोपोलॉजी, और ये है आपका एथनोलॉजी। तो ये नृजाति विज्ञान, नृजाति विज्ञान का मतलब नृजाति क्या है, नर जाति, नर जाति विज्ञान को अर्थात ह्यूमन रेसेस को स्टडी करने को एथनोलॉजी कहते हैं। बहुत मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में, ध्यान रखिए कि ये सारे बुक्स पर एक ही जगह नहीं होते हैं, कितनी भी आप बुक्स ले लीजिए सारे के सारे एक ही बुक्स पर नहीं मिलेंगे। तो मैंने अलग-अलग सर्च करके और फिर उनकी मीनिंग और उनका एक्सप्लेनेशन जगह-जगह से सर्च करके फिर मैंने इसको कलेक्ट किया हुआ है। तो बहुत परिश्रम करके बना है वीडियो। ये बात अलग है कि आप इसको ना पढ़ें या महत्व ना दें। <laughs> तो फिजियोलॉजी लिखा हुआ है the scientific study of how living things function. तो ये शरीर क्रिया विज्ञान होता है कि scientific study of how living things function, जीवित चीज़ें किस प्रकार से कार्य करती हैं। तो जो लिविंग बॉडीज़ होती हैं, यहाँ पर ह्यूमन बॉडी से ही नहीं है, कोई भी मतलब बॉडी हो, लेकिन लिविंग बॉडी हो, चाहे वो पेड़ पौधों की हो या कोई प्राणी, कीट, शरीर, ह्यूमन, कोई भी हो, मतलब फिजियो यानी जो फिजिकल रहता है, सजीव रहता है, उसको उसको यहाँ पर अध्ययन करने को शरीर क्रिया विज्ञान कहते हैं। इसके बाद है आपका philology, the humanistic study of language and literature. Language and literature का जो मानवीय अध्ययन होता है उसको फिलोलॉजी कहते हैं। फिर यहाँ पर भाषा साहित्य अध्ययन, क्रोनोलॉजी लिखा हुआ है। क्रोनोलॉजी में study of historical records time, तो क्रोनोलॉजी वही होता है, क्रोनोलॉजिकल भी होता है, जो मतलब किसी न किसी समय का अध्ययन करता है, समसामयिक होता है, तो वो क्रोनोलॉजी होता है, उसी को क्रोनोलॉजिकल भी होता है। टाइम से रिलेटेड जो होता है वो क्रोनोलॉजी ही बोला जाता है। तो ऐतिहासिक लेखा विज्ञान, ऐतिहासिक लेखा विज्ञान ये कह सकते हो, एक्चुअली किस समय पर क्या हुआ हिस्ट्री में, ऐसे रिकॉर्ड्स बताने को, तो किस समय पर, यानी कुल मिलाकर स्टडी ऑफ टाइम आप मानकर चलिए, वो हिस्ट्री, हिस्ट्री का हो या और उसके पीछे का हो, या जब जिस समय का भी अगर कुछ स्टडी किया जाता है, चाहे वो हिस्टोरिकल हो या मिथिकल हो, जैसा भी हो, अगर उस टाइम का रिकॉर्ड किया जाता है, स्टडी किया जाता है, तो उसको क्रोनोलॉजी कहते हैं।
नेक्स्ट, कार्डियोलॉजी सभी समझते होंगे। कार्डियोलॉजी हृदय विज्ञान, स्टडी ऑफ हार्ट इसमें होता है, हृदय का अध्ययन किया जाता है, उसको कार्डियोलॉजी कहते हैं। टॉटोलॉजी बड़ा इंटरेस्टिंग वर्ड है, आप याद रखिए इसको। टॉटोलॉजी अक्सर, अ, प्रैक्टिकल लाइफ में लोग यूज़ करते हैं। The use of different words to say the same thing twice in the statement. Actually, अ, क्या होता है यूजुअली कि हम या कोई भी स्टेटमेंट में अपने कभी-कभी किसी शब्द को, अ, वो मतलब रिपीट कर जाते हैं, जिसको हम रिडुप्लिकेशन कहते हैं, पुनरुक्ति कहते हैं। ये एक फिगर ऑफ स्पीच भी होता है टॉटोलॉजी। जैसे मान लीजिए हम एटीएम मशीन कह देते हैं, तो एटीएम मशीन जब हम कहते हैं तो एटीएम में जो एम होता है वो मशीन को ही डोनेट करता है। हालाँकि हमको सिर्फ कहते हैं एटीएम ख़राब है, ये कह सकते हैं, लेकिन हम कहते हैं कभी-कभी कहते हैं ना कि एटीएम मशीन ख़राब है, पिन नंबर बताइए ज़रा अपना, है ना, ये नहीं कहते कि पिन बताइए। आ, तो जब हम कहते हैं पिन नंबर क्या है, तो पिन नंबर में क्या होता है, जो एन होता है वो आपका नंबर को ही डिनोट करता है, पोस्टल इंडेक्स नंबर ऐसे करके होता है। और एटीएम में भी वही होता है, मशीन, ऑटोमेटिक टेलर मशीन होता है ना, ऐसे कुछ बताया जाता है। जीपीएस सिस्टम में जो होता है ना, सब सिस्टम बोलते हैं, तो ये जो एस होता है वो सिस्टम ही होता है उसका मतलब, तो इसलिए इसको पुनरुक्ति कहते हैं। The use of different words, अलग-अलग शब्दों का जो प्रयोग होता है टू से कहने के लिए, द सेम थिंग ट्वाइस, उसी चीज़ को दोबारा कहने के लिए इन द स्टेटमेंट माने उसको टॉटोलॉजी कहते हैं। बहुत गजब की जानकारी है, याद रखिएगा इसको। एल्गोलॉजी क्या होता है? एल्गोलॉजी शैवाल विज्ञान, इसको फाइकोलॉजी भी कहते हैं, ठीक है। The study of algae, the study of algae, algae mean शैवाल होता है, जिसको हम मॉस भी कहते हैं। और एल्गी को स्टडी करने के लिए, शैवाल को स्टडी करने के लिए एल्गोलॉजी कहते हैं। एल्गी से ही ये बना हुआ है, शैवाल विज्ञान। फिर इसके बाद देखिए बायोटेक्नोलॉजी, जैव प्रौद्योगिकी कहते हैं इसको। बायोटेक्नोलॉजी में क्या होता है? Technology that utilizes biological systems, living organism और parts of this to develop और क्रिएट डिफरेंट प्रोडक्ट्स। मतलब ऐसी लिविंग ऑर्गेनिज्म्स होते हैं या, अ, बायोलॉजिकल सिस्टम जिसका हम प्रयोग करते हैं उसको बायोलॉजिकल सिस्टम कहते हैं। तो जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो मतलब कार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक, कार्बनिक पदार्थ होते हैं और इसी तरह के जो भी और पार्ट्स होते हैं, तो उनको क्या करते हैं, उनको हम ऐसे यूटिलाइज करते हैं जिससे वो एक नया, अ, कोई डिफरेंट मतलब प्रोडक्ट बन करके तैयार हो जाता है। तो इसको बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। और साइंस वाले बच्चे इन सारी चीज़ों को बेहतर जानते होंगे, क्योंकि कभी ऐसा होता है कि, अ, क्योंकि मैं साइंस पढ़ाता नहीं हूँ <laughs> तो इसलिए मैं उसको बहुत ज़्यादा क्लियर एक्सप्लेन भी नहीं कर पाता। लेकिन ये है कि मैंने आपको वर्ड दे दिया है ढूंढ करके, तो उसको आप समझ रहे होंगे और सारे बच्चे समझ रहे होंगे कि इसका मतलब क्या है।
ऑन्टोलॉजी सत्वशास्त्र। सत्वशास्त्र का मतलब सच्चाई शास्त्र ये समझिए, या अस्तित्व शास्त्र भी कह सकते हो। The study of being, what actually exist in this world about which humans can acquire knowledge. मतलब द स्टडी ऑफ बीइंग मतलब किसी चीज़ के होने का अध्ययन करना। What actually exist, जो वास्तव में विद्यमान होता है, इन दिस वर्ल्ड, इस संसार में, अबाउट विच, जिसके बारे में ह्यूमंस कैन एक्वायर नॉलेज, अर्थात मानव ज्ञान प्राप्त कर सकता है। ऐसी सारी चीज़ें कुल मिलाकर ये है कि हर वो चीज़ जो इस दुनिया में विद्यमान है और अगर उसको स्टडी किया जाता है तो फिर उसको ऑन्टोलॉजी कहते हैं। तो किसी चीज़ के होने का अध्ययन करना कि इस दुनिया में क्या-क्या मौजूद है, कौन सी चीज़ मौजूद है और कैसे मौजूद है, किस तरह से उसका अस्तित्व बना हुआ है इस दुनिया में, तो ऐसी चीज़ों का अध्ययन करने के लिए ऑन्टोलॉजी कहते हैं। डर्मेटोलॉजी, डर्मेटोलॉजी डर्म या डर्मी, डर्मिकूल है ना, तो ये डी ई आर एम जो होता है प्रीफिक्स, इसका जो रूट वर्ड होता है ये स्किन से रिलेटेड है, इसका मतलब स्किन होता है। तो डर्मेटोलॉजी का मतलब होता है त्वचा विज्ञान। The branch of medicine dealing with the skin and its diseases, ऐसी मेडिसिन की ब्रांच जो त्वचा और इससे संबंधित रोगों का अध्ययन करता है या फिर उसको डील करता है, उसका बर्ताव करता है, ऐसी ब्रांच को डर्मेटोलॉजी कहते हैं। अब ये आ गया पैथोलॉजी, बहुत ही रात दिन बोला जाने वाला शब्द। पैथोलॉजी मतलब विकृति विज्ञान या रोग निदान। विकृति का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ में कोई विकृति आ गई है, यानी विकार पैदा हो गया है, कोई प्रॉब्लम आ गई है, तो उसको हम विकृति विज्ञान कहते हैं। और पैथोलॉजी उसी का पता लगाता है, उसी को रोग निदान कहते हैं। Pathology the branch of medical science that studies diseases, अर्थात मेडिकल साइंस की वो शाखा जिसमें बीमारियों का अध्ययन किया जाता है, अर्थात रोगों का पता लगाया जाता है, उसको पैथोलॉजी कहते हैं। सारी जांचें यहीं होती हैं। टेक्नोलॉजी बोलते हैं रात दिन, टेक्नोलॉजी तकनीकी शास्त्र, the application of science specially to industrial और कमर्शियल ऑब्जेक्टिव्स, अर्थात साइंस की वो सारा मतलब वो तरीका, वो एप्लीकेशन खास तौर पर जब हम औद्योगिक या वाणिज्यिक उद्देश्यों के लिए उसका हम इस्तेमाल करते हैं या उसका अध्ययन करते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन जो होता है और जो कमर्शियली हम जिस जिन चीज़ों को हम इस्तेमाल करते हैं या जि, जिस तरीके का हम इस्तेमाल करते हैं कमर्शियल और इंडस्ट्रियल, उस तरीके को, उस लॉजिक को टेक्नोलॉजी कहते हैं। अर्थात जब हम मशीनों के माध्यम से और तमाम चीज़ों के माध्यम से, गैजेट्स के माध्यम से जब हम किसी चीज़ को डेवलप करते हैं और या फिर कमर्शियल पर्पज़ से हम उसका इस्तेमाल में लाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो उन सारी चीज़ों को, उन तरीक़ों को, मान लीजिए कोई फैक्ट्री है और उस फैक्ट्री में बहुत सारी मशीनें हैं और उन मशीनों के ज़रिए हम कोई ना कोई प्रोडक्ट्स या कुछ सारी चीज़ें, बहुत सारे चीज़ें बनाते हैं, फिर उसको हम कमर्शियली यूज़ करते हैं, अर्थात वो आ, मतलब व्यापार के हिसाब से हम उसको इस्तेमाल करते हैं, मार्केट में ले जाते हैं। यही सारी चीज़ें तो उसके प्रोडक्शन को टेक्नोलॉजी कहते हैं, जो मशीनों से मतलब बनाया जाता है। फाइटोलॉजी, पादप विज्ञान, द स्टडी ऑफ प्लांट्स को हालांकि बॉटनी भी कहते हैं, लेकिन फाइटोलॉजी कहते हैं इसको, पादप विज्ञान। इसके बाद है पोमोलॉजी, फलों के अध्ययन को फल कृषि विज्ञान कहते हैं इसको, फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहते हैं। याद रखिए, कभी भी सामने आ सकता है और आपको एक बार चक्कर में डाल सकता है। ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी सभी जानते होंगे, ऑर्निथोलॉजी पक्षी विज्ञान होता है, द स्टडी ऑफ बर्ड्स को ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। ऑब्जेक्टिव मैंने रखा नहीं, उसमें और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पर ओफियोलॉजी क्या होता है, सर्प विज्ञान, द स्टडी ऑफ स्नेक्स यानी सर्प विज्ञान कहा जाता है उसको। और इसके बाद ये देखिए थोड़ा नई स्टाइल में आया, मैंने तो सोचा है ही नहीं है। <laughs> एपियोलॉजी, तो एपियोलॉजी इसको मधुमक्खी विज्ञान कहते हैं, एपियरी से बना है, जो एपायरी हम कहते हैं, जहाँ पर मधुमक्खियाँ रहती हैं उसको एपायरी कहते हैं, तो उसी से रिलेटेड है ये, उसी से बना है apiology, the study of bees. इसके बाद कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोस से बना है, कॉस्मोलॉजी यानी कॉस्मोस माने ब्रह्मांड होता है, तो द स्टडी ऑफ यूनिवर्स को कॉस्मोलॉजी कहते हैं, ठीक है ना। यूनिवर्सोलॉजी ना बना देना, क्योंकि जो ऑथेंटिक वर्ड होता है वही वही होना चाहिए। पता चले कि नहीं आया तो यूनिवर्सोलॉजी बना दिया, नहीं, उसको कॉस्मोलॉजी कहते हैं। द स्टडी ऑफ कॉस्मोस भी कह सकते हो और द स्टडी ऑफ यूनिवर्स भी कह सकते हो। इसके बाद twenty eight number nephrology, the study of kidney. Kidney को जब हम अध्ययन करते हैं जिस ब्रांच में, उसको नेफ्रोलॉजी कहते हैं। इसके बाद साइकोलॉजी, सब जानते हैं psychology, the study of mind और मेंटल स्टेट, मानसिक दशा को या फिर मस्तिष्क का अध्ययन करने को साइकोलॉजी कहते हैं, मनोविज्ञान भी कहते हैं इसको हिंदी में। ऑप्थेल्मोलॉजी, ऑप्थेल्मोलॉजी ये आँखों से रिलेट करता है, जो जो आई जो स्पेशलिस्ट होता है, आँखों का इलाज करता है, उसको ऑप्थेल्मोलिस्ट, ऑप शायद ऑप्थेल्मो, हाँ ऐसे उसका नाम है जो कहा जाता है। इस समय चूँकि आ नहीं रहा है, लेकिन उसको कहते हैं।
ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट ऐसे कुछ कहते हैं उसको, जो डॉक्टर होता है उसको। और उस अध्ययन को या नेत्र चिकित्सा विज्ञान को ऑप्थेल्मोलॉजी कहते हैं। The study of eyes and its diseases, आँख और उसकी बीमारियों के अध्ययन को ऑप्थेल्मोलॉजी कहते हैं। ट्रियोलॉजी, ये थोड़ा किसी बीमारी आदि से नाम जुड़ा नहीं है। ये ट्रियोलॉजी या ट्रिलॉजी दोनों में से कोई आप कह सकते हो, दोनों सही है। त्रिरचना अर्थात जब कोई लेखक अपनी तीन रचनाओं को एक ही बुक में कलेक्शन करके आ, मतलब जो है पब्लिश करता है, a set of three literary और ड्रामेटिक वर्क्स जो होते हैं, कोई साहित्यिक या जो उसका ड्रामेटिक जो क्रिएशन होता है और वो तीन भागों में होता है लेकिन उसकी एक ही बुक बना देते हैं तो फिर उसको ट्रियोलॉजी कहते हैं। क्योंकि लॉजी से रिलेटेड था और मिलता जुलता था इसलिए उसको देना पड़ा। मिथोलॉजी, पौराणिक कथाओं का अध्ययन जब किया जाता है तो मिथोलॉजी कहते हैं। मिथ माने पुराण भी होता है। The study of sacred tales, fables और कल्चर, अर्थात पवित्र कथाओं और नीति कथाओं और जो संस्कृति का अगर अध्ययन किया जाए तो इसको मिथोलॉजी कहते हैं। न्यूरोलॉजी न्यूरॉन से रिलेटेड है। न्यूरॉन का मतलब स्नायु या तंत्रिका होती है। द स्टडी ऑफ न्यूरॉन यानी brain and all the nerves in the body. Brain जो कि जिसमें जो मेन न्यूरॉन होती है वो ब्रेन तक ही उसका कनेक्शन होता है और नर्व्स तो पूरे बॉडी में ही होती हैं। तो पूरे बॉडी का नर्वस सिस्टम जितना होता है और ब्रेन का होता है वो सारे न्यूरॉन का स्टडी करने को न्यूरोलॉजी कहते हैं। और ये लिखा है गायनकोलॉजी, तो गायनकोलॉजी प्रसूति या स्त्री रोग विशेषज्ञ जो होते हैं, गायनकोलिस्ट होते हैं, गायनकोलॉजिस्ट होते हैं। हाँ, उसको देखिए आगे ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कहते हैं उसको, क्योंकि बन नहीं रहा था, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ठीक है, ये इससे आगे उसको ध्यान आ गया। तो गायनकोलॉजिस्ट होते हैं, गायनकोलॉजिस्ट का मतलब the study of treatment of diseases and medical problems of women, अर्थात कुल मिलाकर के जो स्त्रियों के रोग होते हैं, उनकी बीमारियां होती हैं, उनका जो ट्रीटमेंट होता है, टोटल सब मिलाकर के उसको गायनकोलॉजी कहते हैं, ठीक है ना। तो ओ फिनिश हो गया, मुझे पता नहीं चला, तो चलिए कोई बात नहीं। At last thanks for watching, देखते रहिए। और कुछ थोड़ा सा अभी काफ़ी ब्रेक करके वीडियो आ पा रहे हैं किसी वजह से, लेकिन उसमें कोई आ, मतलब दिक्कत मानने वाली बात नहीं है। Channel चल रहा है, थोड़ा सा अभी स्लो हो गया बट चलता रहेगा, बंद कभी नहीं होगा। तो अभी मैंने ये एक वीडियो बनाया, बहुत अपना कीमती समय देकर और बड़ी मेहनत करके, कब बनाया कैसे बनाया ये तो नहीं एक्सप्लेन किया जा सकता है, बट there सवेर आपके पास पहुंचा, ठीक है। तो आप देखते रहिए, जुड़े रहिए उसी तरह से, और जल्दी ही लाइव क्लास भी स्टार्ट होंगी। So once again thanks for watching.